हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों टीवी सीरियल अनुपमा में आप देखेंगे कि अनुपमा और अनुज ने शाह फैमिली को आशा भवन में बुलाकर सबसे बड़ी गड़बड़ कर दी है, क्योंकि आशा भवन जहां हंसता खेलता रहता था, परिवार के लोगों को एक दूसरे के साथ सुख दुख बांटने का मौका मिलता था, लेकिन शाह फैमिली के आ जाने के बाद यहां पर दुख, तकलीफें और साजिशों का दौर शुरू हो चुका है। अनुपमा के एपिसोड में आप देखेंगे कि अनुपमा आग में कूदकर अपनी बेटी Aadhya को बचाती है, लेकिन वो Dimpy को नहीं बचा पाएगी। ऐसे में Dimpy जब वहां से बाहर निकलने की कोशिश करती है, तब तक उसके ऊपर एक भारी भरकम पिलर गिर जाता है। ऐसे में दोस्तों आग बुझाकर जब आशा भवन और शाह परिवार के लोग Dimpy को hospital ले जाते हैं, ऐसे में मीनू तपिश को फोन करती है और तपिश भी वहां पहुंच जाता है। तपिश बोलता है कि ये सब कैसे हुआ। ऐसे में डॉली सारा का सारा आरोप Aadhya पर लगा देती है। वो बोलती है कि Aadhya ने जानबूझकर Dimpy को आग में धक्का दिया और वो आग लगने से लेकर Dimpy की मौत तक की जिम्मेदार Aadhya को ठहरा देती है। दूसरी तरफ Aadhya अकेली कमरे में बैठी रहती है। उसको काफ़ी डर लग रहा होता है, वो काफ़ी घबराई हुई होती है, क्योंकि उसे लग रहा है कि कोई उसकी बात नहीं सुनेगा, कोई यकीन नहीं करेगा। उसकी माँ और उसके पिता दोनों ही उसे गलत समझेंगे। हालांकि तपिश वहाँ पर रुकने का फैसला करता है और सभी को घर भेज देता है। घर जाने के बाद डॉली एक बार फिर से Aadhya पर हमला बोलती है। बोलती है कि डॉक्टर ने कहा है कि Dimpy मर भी सकती है। डॉली यहीं नहीं रुकेगी, वो बोलेगी कि Aadhya ही सब कुछ कर रही थी। दरअसल यहाँ पर दोस्तों अनुपमा खुद भी सदमे में है। हालांकि उसने अपनी बच्ची को पूरी तरीके से प्रोटेक्ट किया या नहीं, ये तो आने वाले एपिसोड में पता चलेगा। क्या एक बार फिर अनुपमा का परिवार दूसरों की वजह से बिखर जाएगा? ये सारे ट्विस्ट और टर्न्स आने वाले टीवी अपडेट में मिलेंगे, तो बने रहिएगा हमारे साथ। मिलता हूँ नए वीडियो के साथ। Stay tuned, good bye.